झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 21 अक्टूबर को गढ़वा का दौरा करेंगे, जहां वे झारखंड के विधानसभा चुनाव के पहले चरण के झामुमो प्रत्याशियों के नामांकन में भाग लेंगे। मुख्यमंत्री गढ़वा और भवनाथपुर विधानसभा क्षेत्र के उम्मीदवारों के नामांकन में शामिल होंगे और इसके बाद जनसभा को संबोधित करेंगे। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 12:30 बजे गोसाई बाग मैदान स्थित हेलीपैड बंसीधर नगर पहुंचेंगे और वहां आयोजित नामांकन सभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद वे एक बजकर तीस बजे गढ़वा के लिए रवाना होंगे और एक बजकर पचास बजे बिरसा मुंडा हेलीपैड पार्क कल्याणपुर पर उतरेंगे। मुख्यमंत्री दो बजे गढ़वा अनुमंडल कार्यालय पहुंचकर मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर के नामांकन में शामिल होंगे। दो तीस बजे अनुमंडल कार्यालय से निकलकर वे दो पैंतीस बजे गोविंद उच्च विद्यालय मैदान में आयोजित सभा स्थल पहुंचेंगे और रैली को संबोधित करेंगे। कार्यक्रम के बाद वे चार बजे रांची के लिए रवाना होंगे। इस नामांकन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा महागठबंधन के कई वरिष्ठ नेता भी शामिल होंगे। कार्यक्रम में महागठबंधन के कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों और आमजन का बड़ा जमावड़ा होने की उम्मीद है। गढ़वा, रंका, मेराल, चिनिया, रमकंडा और डंडा के हर प्रखंड से हजारों समर्थक और क्षेत्र की जनता रामा साहू उच्च विद्यालय के स्टेडियम में एकत्रित होंगे। वहां से एक भव्य रैली मझिया मोड़, मेन रोड और रंका मोड़ होते हुए टाउन हॉल के मैदान में पहुंचेगी। इस नामांकन रैली से न केवल चुनावी माहौल गरमाएगा, बल्कि महागठबंधन को मजबूत संदेश भी जाएगा।